तो गेन की नाई उचल रहे हो और बिना बात के मयान से निकर रहे हो वो कमान पिलकुल गली सड़ी थी न जाने कब से यहां पड़ी थी जिसके लिए आप इतना सिल मिला रहे हो और गेंची की तरह दवान चला रहे हो अभी अगर कुछ मतलब है तो बता दीजिए अनिता चु अभी दिखाता है तेरा तेरा गार क्यों चाचर करता है क्या तो मेरे कैर गजब से नहीं डरता है और क्यों मुझे खाम खाम कुछा दिला रहा है और अपनी मुद को बुला रहा है बड़े बड़े भादूर मेरे लाम की दुगाई देते हैं और सावले से भागते दिखाई देते हैं मगर उचे मसूल जानकर तर्स खाता हूं इसलिए अगना सच्टर नहीं चलाता हूं मगर पकरे के माप कवता क्यान होना इदी आकर तेरी जान मेरे हाथ नहीं क्यों बज्जे से नाहत लड़ाई करो प्रहे मने हो कुछ सामाई करो ये बैचा नहीं तेरी की बेल है समझे रखा इसने मुझे खेल है किया है घुना मैं गुनेगार हूं सजा दो मुझे में सजा वाहर भूं क्यों निकले पढ़े इसका धर्म्यान से मैं खुब खुब वाकब तेरी शान से ये करता है खुद मोद की जो जो जरा कर तो इसका मेरे रोग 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 तो लक्षमन भी कोई तमाशा नहीं जो डालो के मूँ में पताशा नहीं दो जरा ठेर तुझे को दिखाता हूँ मैं सरकशी का दिखाता हूँ मैं क्यों निकले पढ़े इसका धर्यान से मैं हूँ खुब वाकब तेरी शान ने क्यों महाराज लच मन तो नादान है तुम्हे बेहुआ मुक्त अभीमान है महाराज लच मन तो नो देखो मुझे दांक दिखना रहा महाराज लच मन तो नादान है ये की दड़ सी ठप की दिखा और तो ये थी ये मत्य है चाखा और तो वो कहने से मेरे नरम हो गया तुम्हे इस पे नाहत भरम हो गया वो वो झाल झाल झाल